Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to this channel the investrology. So guys, कल है मंडे की मार्केट, हम लोगों को किस तरीके से बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेड लेना चाहिए, कौन से स्टॉक्स हैं जो हमें परफॉर्मेंस अच्छी दे सकते हैं जिसमें हम ट्रेड लेके अच्छा पैसा कमा सकते हैं, सारी बातें करेंगे आज की वीडियो के अंदर और देखते हैं कि मार्केट का आउटलुक, पूरे हफ्ते का आउटलुक क्या रह सकता है। तो चलते हैं एक बार अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ और देखते हैं कि कौन से स्टॉक्स बाय कर सकते हैं एंड क्या मार्केट का आउटलुक रह सकता है। और मैं मिलता हूँ आपसे ट्रेडिंग सेटअप के अंदर। तो गाइस, हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं निफ्टी की। सो निफ्टी में अगर आप देखोगे ना तो एक बहुत अच्छा हम लोगों को फॉल देखने को मिला अपने टॉप हाई से। एंड uh, एक बार मैं आप लोगों को डेली टाइम फ्रेम का सेटअप दिखा देता हूँ। As you can see it here कि एक बहुत बढ़िया ट्रेंड चल रहा था higher highs and higher lows का। वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच वेव्स बनी थी and after that A B and that is gonna be the C. I personally think ये पर्टिकुलर इंडेक्स 18,150 तक आ सकता है, which is this particular level. And उसके बाद हम लोग वहाँ पर स्ट्रक्चर देखेंगे कि वो एक अप ट्रेंड के अंदर जाना स्टार्ट करेगा या फिर एक माइनर डाउन ट्रेंड और आ सकता है। So most probably what I am expecting कि 18,150, 170 के लेवल्स इजीली मार्केट दिखा सकता है। इसके अलावा और फर्दर स्टडीज भी हम लोग करेंगे कि और ये लेवल स्ट्रॉन्ग होल्ड बन सकता है या नहीं बन सकता, उसके बारे में भी। सो, एक बार चलते हैं अपने अर्ली टाइम फ्रेम के अंदर। So on early time frame let's use a Fibonacci retracement from this low to this recent high. ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों ने चेक करा कि ऑलमोस्ट 78% पे इसने होल्ड करने की कोशिश करी। अगर हम आर एस आई चेक करें तो आर एस आई भी एक बुलिश डाइवर्जेंस हमें देखने को मिल रहा है एंड uh, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि शायद यहाँ से बाउंस करने की कोशिश करे एंड आफ्टर that वो दोबारा एक फॉल्स के सिग्नल के अंदर बन जाए, मार्केट फॉल कर सकती है। और अगर ये फॉल करना स्टार्ट करती है, our first target should be this level, that is 18,220, 230 rupees का, and our next target should be this particular level, that is 18,150, 170 rupees का लेवल। ठीक है, सो मैं एक बार ओपन करता हूँ 15 मिनट्स का time frame. On a 15 minutes time frame, as let me just remove all the lines क्योंकि कंफ्यूजन हमें नहीं चाहिए बिल्कुल भी। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि ये आप लेवल देख रहे हो, एक बहुत बढ़िया गैप डाउन आया इस लेवल पे। अब let me just show you, where is the pencil, I think या यहाँ पर आपने देखा कि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल था जहाँ से बाउंस करा एंड आफ्टर that एक गैप डाउन आया, इस लेवल से इसने नीचे जाना स्टार्ट करा और इस लेवल से ही ऊपर जाना स्टार्ट करा। सो that means कि ये जो जोन है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन है। सो यहाँ पर क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ करके देख लेते हैं। ठीक है, अब हमने जब ये लाइन ड्रॉ करी है और चलो तो हमेशा सही लाइन जाती नहीं है, बट कोई बात नहीं, हम इसे इस तरीके से परफेक्ट करते हैं। सो हुआ क्या, हम लोगों ने देखा कि एक फॉल्स ब्रेकडाउन हमें इस लाइन के नीचे देखने को मिला and after that our market gave a very good recovery. Recovery देखने, देखने के बाद market closes above its previous high, trades above its previous high.
Again it goes down, यहाँ पर ब्रेक डाउन करा, again with a gap down. Now it didn't go up, जिस तरीके से यहाँ पर एक फॉल्स ब्रेकडाउन आया था, it takes a resistance at this point and again started to fall. Again इसने एक पुल बैक दिया, रेजिस्टेंस फेस करा, अगेन फॉल करा and even breaks its previous swing low. So that means कि अब एक डाउन ट्रेंड के अंदर ये बन चुका है एंड uh, यहाँ दो चीजें हैं जहाँ से पॉसिबल रिवर्सल ले सकता है। First is, let me just open a Fibonacci retracement which is this particular level. एक तो ये जोन है जिस जोन से यहाँ तक आके ये एक रिट्रेसमेंट फेस कर सकता है ना, आफ्टर that एक फॉल हमें देखने को मिल सकता है, या सेकंड हो सकता है कि दोबारा इसी लेवल पे टेस्ट करे और तब एक ड्रास्टिक फॉल आए, ठीक है। So there are two points कि जहां से हम एक सेल ऑन राइज की अपॉर्चुनिटी भी बना सकते हैं, तो ये चीज भी हम लोग चेक करके चल सकते हैं, ठीक है। बेसिकली जो मैं टारगेट जूम करके चल रहा हूँ लोअर लेवल्स के, वो आने चाहिए जो पॉसिबल लग रहा है। तो एक बार हम लोग चलते हैं दोबारा वन आवर के time frame. So on a 1 hour time frame, let's use a trend line analysis by connecting every highs and lows. So यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ये हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन को कनेक्ट करा एंड आफ्टर that मैं एक लाइन और ड्रॉ कर लेता हूँ which is are this particular low, जहां से हम लोगों ने फिबोनाचीज को ड्रॉ करा है, जो हमारा प्रीवियस स्विंग लो है, ठीक है। सो मोस्ट प्रोबेबली ये intersection at this particular level ही दिखा रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली हम लोग यहाँ पर एक टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं एंड मोस्ट प्रोबेबली शायद उसके बाद इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट करके मार्केट एक नया हाई भी क्रिएट कर सकती है, ठीक है। सो I am not saying कि ये कंटिन्यूअस बियरिश ट्रेंड स्टार्ट हो गया है, बट अभी यहाँ पर हम लोग एक sideways to sell on rise की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं जब तक ये 18,440, 450 के ऊपर जाके क्लोजिंग ना दे on a daily time frame, ठीक है। अब एक बार बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। तो ना बैंक निफ्टी आप चेक कर सकते हो कि पहले ना क्या था, बैंक निफ्टी के अंदर एक पूरा साइडवेज ट्रेंड ही काम करता था, एक बॉक्स के अंदर ये पूरा साइडवेज ट्रेंड काम करता था। It gives a false breakdown, again it's enter in a trading zone, it gives a false breakout, again वो एक जोन के अंदर एंड कर जाता था, ठीक है। इसको हम एक्सटेंड करते हैं अगर जोन को, तो आप देख सकते हैं after a very good breakout it takes a support and it created its previous swing high, it's almost break its previous swing high. अब जब ये दोबारा नीचे आया, that particular supports become a resistance on a 15 minutes time frame. As you can see it here, it takes a resistance and started to fall back again. अब निफ्टी में क्या सिनेरियो था दैट कि निफ्टी के अंदर it breaks its previous swing low, ठीक है, बट यहाँ पर it created a double bottom. अब अगर हम चेक करते हैं आरएसआई, तो आरएसआई भी बुलिश डाइवर्जेंस दिखा रहा है, which is a good sign. So अगर ये पर्टिकुलर लेवल ब्रेक होता है, that is thirty forty three thousand ninety eighty rupees का level, then a second target should be, मतलब sorry, then a first target should be, आराम से हम लोगों को 200 पॉइंट्स या 150 पॉइंट्स मिल सकते हैं टुवर्ड्स 42,900। कैसे?
लेवल हम लोगों ने डिसाइड करा दैट ऑफ दिस जोन, ये पर्टिकुलर जोन का जो लो है that should be our first target, ठीक है। उसके बाद तो सिंपल टारगेट्स हम एज्यूम कर सकते हैं कि that this is the previous swing high जिसको ब्रेक करा तो ये लेवल बन सकता है एंड सिंपल वे में, <coughs> ठीक है। सो बैंक निफ्टी को भी हम ऑब्जर्व करके चल सकते हैं। आई थिंक निफ्टी के अंदर बेटर ट्रेड मिल सकता है in accordance to bank Nifty. अब बात करते हैं अपने फर्स्ट स्टॉक की, that is Sundaram Fastener. Let me open a weekly time frame first of all of you, and on a weekly time frame Sundaram Fastener को अगर आप चेक करोगे गाइस, आप लोग ना बहुत सारी क्वेरीज पूछते हो कि आप स्टॉक का नाम बार बार भूल जाते हो, तो डिस्क्रिप्शन पे आप जा सकते हो, वहाँ पे मैं तीनों स्टॉक्स जो बताता हूँ उनके नाम में लिख देता हूँ, तो वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। So right now it created a very good on a weekly time frame of bullish head and shoulder pattern and it's about to give a very good breakout, ठीक है। सो पर्टिकुलर स्टॉक अभी nine thirty eight, uh, nine eighty three पे ट्रेड कर रहा है एंड इसका जो ऑल टाइम हाई है that is thousand three rupees का लेवल, थाउजेंड फोर रुपीज़ का लेवल। अगर ये इसके ऊपर जाता है then we can expect a very very good momentum. अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे, <coughs> ठीक है। या as you can see it here, it gave a very good rally, बहुत आराम से rally the, it takes a pause at this level and now it started to go up. अब मैं यहाँ पर एक वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर यूज कर रहा हूँ एंड, uh, अगर आप यहाँ चेक करोगे तो वॉल्यूम्स यहाँ पे बढ़ रहे हैं, देख रहे हो इस लेवल तक। मैं एक जोन क्रिएट करता हूँ, एक इनविजिबल क्लोक आप लोगों के लिए एट दिस। ये जो जोन है यहाँ पर हैवी वॉल्यूम्स आप देख पा रहे होगे एंड आफ्टर दैट वॉल्यूम्स कम होना स्टार्ट हो गए, बट here are वॉल्यूम्स, इस लेवल पे भी वॉल्यूम्स आर एक्टिव, इसके बाद नहीं है। सो अगर ये थाउजेंड थ्री, थाउजेंड फोर के ऊपर निकलना स्टार्ट होता है डेफिनेटली एक बड़ी मोमेंटम ये दिखा सकता है। सो मेक श्योर कल अगर बाय कर रहे हो तो ब्रेकआउट आता है तो ही बाय करना, अदरवाइज इसको थोड़ा ठंडा होने देना कि आरएसआई भी ओवरसोल्ड पोजीशन, ओवरबॉट पोजीशन से थोड़ा नीचे आ जाए, कूल ऑफ हो जाए और इस पर एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रख सकते हो। आज सेकंड स्टॉक इज कोफोर्ज। अपना मैं कुछ स्टॉक्स आप लोगों को पता होगा मैं रिपीटेडली देते रहता हूँ बिकॉज उसके अंदर अभी भी मोमेंटम बाकी होती है। सो मेक श्योर आप उन स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखे रहा करो। ये पर्टिकुलर स्टॉक ऑलरेडी मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया था कि, अ, आप इसे बाय कर सकते हो। अच्छा टारगेट भी इसने Telegram Channel के अंदर हिट करा है, so make sure to join our Telegram channel, free of cost, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा एंड आप हमें ज्वाइन कर सकते हो। So a beautiful trend line is going on on making high rise and high lows. Right now it created a double bottom pattern और अच्छी बात यह है कि इसने अपने प्रीवियस हाई को भी ब्रेक नहीं करा, प्रीवियस लो को भी ब्रेक नहीं करा, which is a good sign. So what I am expecting is कि ये एक लेवल है Let me just show you, this is the particular level जहां पर ये पर्टिकुलर एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। Right now it's trading at thirty nine fifty rupees और ये ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड ट्वेंटी के आसपास एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। और अगर उसके ऊपर ब्रेकआउट देता है then next target should be आराम से फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ का लेवल, प्लस फिफ्टी पॉइंट्स के टारगेट्स और मिल सकते हैं। बट अभी के लिए what we can do is हम फिफ्टी पॉइंट्स का टारगेट लेकर चलते हैं, मतलब पचास रुपये के ऊपर रेजिस्टेंस है तो वो पचास रुपये का तो प्रॉफिट लेकर चलते ही हैं। एंड आफ्टर दैट अगर वो हम लोगों को वहाँ रेजिस्टेंस फेस करता है, we'll exit some quantity, will wait with a patience. हम स्टॉप लॉस को ट्रेल कर देंगे अपने बाइंग प्राइस पे and we'll hold it for a target of this level. By chance ये भी आ सकता है, ठीक है। सो मेक श्योर आप कोफोर्ज को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करो। So our last stock is V Guard. V Guard मैं आप लोगों से बहुत बार कह चुका हूँ कि हम वेट कर रहे हैं इसका पर्टिकुलर स्टॉक का। So let me open a weekly time frame में मैंने लास्ट डे भी आपको दिया था ऑन फ्राइडे आई थिंक, मैं दोबारा दे रहा हूँ, ठीक है। इसने परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी नहीं दिया बट अब दे सकता है। ये ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करी है जो कि मई twenty four two thousand and twenty one से चली हुई आ रही है। It gave a false breakout and again it started to give a fall, but ये जो ब्लैक कलर की लाइन हॉरिजॉन्टल आप देख रहे हो जो सारे रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर रही है, आज तक इस लाइन के ऊपर एक क्लोजिंग हमें देखने को नहीं मिली है। But in last week we've seen a very good closing, not it's a very good closing but we've seen a closing. इसके अलावा आप चेक कर सकते हो दिस प्रीवियस वीक एक बहुत बड़ा रिजेक्शन इसने लिया था अपने हाई से, बट उसके ऊपर जाके ही या एग्जैक्टली उसी पे क्लोजिंग दी है। मैं एक बार आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ ये लेवल। सो जो लेवल आ रहा है वो आ रहा है ऑलमोस्ट टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ का। अगर ये two seventy point fifty, two seventy point eighty के ऊपर जाना स्टार्ट करता है then yes we can expect a very good momentum, जो कि ऑलमोस्ट इसे ट्वेंटी पॉइंट्स प्लस तक के टारगेट्स भी दिखा सकती है। सो मेक श्योर आप इसको भी वॉच करते हुए चले। एंड ये तीनों स्टॉक्स मुझे लगता है मार्केट अगर साइडवेज टू जब ये पुल बैक ले रही होगी, जो मैंने आपको बताया था सेल ऑन राइस वाला लेवल, अगर वहां तक भी जा रही होगी तो ये तीनों स्टॉक्स अपने टारगेट्स को हिट कर सकते हैं और आउट परफॉर्मेंस भी दे सकते हैं। सो मेक श्योर आप इनको वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करो और नए नए स्टॉक जो मुझे मिलते रहेंगे मैं आपको Telegram पे लाइव मार्केट पे अपडेट करते रहूंगा। Have a very good day guys, bye bye. Video पसंद आई तो लाइक करिए, कुछ समझ में आ रहा है तो लाइक करिए and please do let us know in a comment section की वीडियो कैसी लग रही है, क्या आप लोग कुछ सीख पा रहे हो, समझ पा रहे हो या नहीं। Have a good day, bye bye.